हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, कंटिन्यूअसली विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जुड़ा हुआ हूं और हाल ही में एक नई भर्ती प्रतियोगी परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। आप सभी लोगों को उस नोटिफिकेशन के बारे में मैंने कंप्लीट डिटेल के अंदर एक वीडियो के माध्यम से बता दिया था और आज मैं यह वीडियो लेकर के आया हूं आप सभी लोगों के लिए कि उसके अंदर जो दो सब्जेक्ट दे रखे हैं हमारे सिलेबस में, पाठ्यक्रम में, कि सामान्य विज्ञान और गणित, तो इसको लेकर के जो असमंजस की स्थिति है, कई विद्यार्थियों को डाउट है कि हम इसमें पढ़े क्या, कहां से पढ़े, कैसे पढ़े, और इस एग्जाम की तैयारी के लिए हमारी एक जो सटीक रणनीति होती है जिसके माध्यम से हम इस एग्जाम को क्वालिफाई कर पाए और इस एग्जाम की तैयारी के लिए कितना समय है, किस प्रकार से हम तैयारी कर सकते हैं, कहां-कहां से कर सकते हैं, ये सब चीजें मैं यहां पर आपके लिए लेकर के आया हूं। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाऊंगा भी, और जो भी विद्यार्थी इस परीक्षा, इस प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करना चाहता है वह एक धैर्यवान विद्यार्थी होना बहुत जरूरी है। थोड़ा सा धैर्यवान रहिएगा, धैर्य बना करके इस पूरे वीडियो को सुनिएगा, उसके बाद में डिसाइड करिएगा कि हमें आगे क्या करना है। इस एग्जाम की तैयारी के लिए आपके पास में पर्याप्त समय है और इस एग्जाम का जितना समय इसको चाहिए है आपकी तैयारी के लिए, उतना समय आपको सरकार ने दे दिया है। कैसे दिया है, क्या होगा, सबके बारे में बात करता हूं। ठीक, चलिए सबसे पहले मैं सिलेबस के साथ ही डिस्कस करूंगा। उससे पहले कुछ पॉइंट बता दूं वापस से कि पशु परिचर की भर्ती के लिए जो योग्यता है वह दसवीं पास विद्यार्थी है। ना इसमें कोई डिप्लोमा चाहिए है, ना कोई अनुभव चाहिए है, ना किसी प्रकार के सीईटी एग्जाम की कोई दिक्कत है। यह केवल और केवल दसवीं पास एक बच्चा भी इस फॉर्म को भर सकता है। बस उसकी उम्र जो है 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। अधिकतम आयु में इसमें हालांकि छूट जो है वो विशेष प्रकार की जो अलग-अलग अपने कैटेगरी वाइज दे रखी होती है वो दे ही रखी है, तो आप उसका भी लाभ ले सकते हैं अगर किसी विद्यार्थी का किसी कारणवश उम्र ज्यादा है 40 से तब। इसमें स्त्री और पुरुष यानी कि कोई भी कैंडिडेट, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, अप्लाई कर सकता है और राजस्थान में कहीं से भी हो, आउट ऑफ स्टेट वाले भी इसमें तो अप्लाई करते हैं। ठीक है, अब कितनी सीटें हैं, क्या है, वो सब चीजें मैंने पहले भी बता दी है। बात करते हैं इस एग्जाम के अंदर बेसिकली पेपर एक होगा। पेपर तो कितना होगा, एक ही होगा, लेकिन जो पेपर होगा उसके अंदर दो पार्ट आने वाले हैं। कितने, मतलब एक पेपर है और उस पेपर को आगे जाकर के दो भागों में बांटा गया है। एक है अ भाग और एक है ब भाग। ठीक है, अ भाग का वेटेज जो है वो ज्यादा है, 70% का वेटेज रहेगा। आपके यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ है भाग अ भारांक इसका कितना रहेगा, यानी इसका जो वेटेज है वो कितना रहेगा, 70% रहेगा, क्योंकि टोटल इसके अंदर जो लिखित परीक्षा होगी वो 150 नंबर की होने वाली है और उस 150 नंबर के पेपर में 105 नंबर जो है वो आपके भाग अ के रहेंगे। तो सीधी सी बात है कि जिसका ज्यादा नंबर है उस पर उतना ही ज्यादा फोकस भी करना पड़ेगा और उस पर फोकस करने के साथ साथ इसके अंदर जो पाठ्यक्रम है, जो पढ़ने की चीजें हैं, वो भी बहुत ज्यादा है भाग ब के कंपैरिजन में। भाग ब की बात करूं तो भाग ब जो है वो 45 नंबर का है और इसमें 45 ही क्वेश्चन आएंगे। इसमें 105 नंबर है तो 105 ही क्वेश्चन भी आने वाले हैं। 3 घंटे आपको दिए जाएंगे। 1/4 इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग है, इस चीज का भी ध्यान रखें। कितना, 1/4 नेगेटिव मार्किंग है, यानी 4 क्वेश्चन अगर आपने गलत करे तो आपका 1 नंबर कट जाएगा, जो सही होने की वजह से आया था वो भी, ठीक है। अब बात करता हूं मैं भाग अ के अंदर क्या-क्या पढ़ना है और उसकी रणनीति को समझेंगे, फिर भाग ब के बारे में भी मैं बताऊंगा और फिर अपन जो है इस वीडियो का the end करेंगे। अब बात करता हूं मैं आपके साथ में, देखिएगा जो भाग अपने पास में है कौन सा, तो भाग अ, देखिएगा भाग अ में दे रखा है राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ के साथ माध्यमिक स्तर के सामान्य ज्ञान, जिसमें दैनिक विज्ञान और गणित, सामाजिक अध्ययन, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला, समसामयिकी के विषय। तो सीधी सीधी सी बात करूं तो आपके सिलेबस में दे रखा है बेसिकली राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर, राजस्थान की हिस्ट्री, राजस्थान की ज्योग्राफी, राजस्थान की पॉलिटी, राजस्थान की इकोनॉमी, राजस्थान का करंट अफेयर्स। मतलब हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी और साथ में करंट अफेयर्स पूरा का पूरा राजस्थान का ही पढ़ना है। स्पष्ट इसमें लिखा हुआ है राजस्थान राज्य के विशिष्ट संबंध में। विशिष्ट संदर्भ का मतलब होता है स्पेशल रेफरेंस, यानी राजस्थान के रेस्पेक्ट में ही आपको बात करनी है। भूगोल की बात करोगे तो केवल राजस्थान भूगोल की बात करोगे, भारत का भूगोल नहीं पढ़ना है। तो आपको राजस्थान का जीके, राजस्थान का सामान्य ज्ञान तैयार करना है। इसके लिए कहीं पर भी जो है राजस्थान भूगोल या राजस्थान की इतिहास या राजस्थान की आर्ट एंड कल्चर के लिए आपको कहीं भी पीएचडी लेवल तक नहीं पढ़ना है, केवल 10वीं लेवल तक पढ़ना है। और 10वीं लेवल तक का क्वेश्चन कैसा आता है उसके लिए बेस्ट रेफरेंस मेरी तरफ से रहेगा आप लोगों के लिए। कांस्टेबल का पेपर उठाएं, पहले 12वीं पास होता था इसलिए उस लेवल तक जाएगा ये पेपर। आप कांस्टेबल के साथ साथ में जो है पटवारी का पेपर उठा सकते हैं। आप इसके बाद में जो है एफसीआई राजस्थान के अंदर फूड कॉर्पोरेशन इंडिया का एक गार्ड का एक बार पेपर हुआ था, उससे वो पेपर लिंक कर सकते हैं। फॉरेस्ट गार्ड का जो पेपर होता है।
फॉरेस्टर यानी कि वन पाल का जो पेपर होता है आपके, इसके अलावा दसवीं पास का जो पेपर होते हैं ना, उससे थोड़ा सा संबंधित आप कर सकते हैं इस पेपर को। तो आपके फॉरेस्ट गार्ड, फॉरेस्टर और कांस्टेबल, पटवारी, और आप एलडीसी को भी इसमें थोड़ा सा इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये पांच वैकेंसी जो है इनके प्रीवियस ईयर के जो पेपर है उसके अंदर जो राजस्थान जीके जिस लेवल तक पूछा गया है आप उस लेवल तक जरूर तैयारी करें, उस लेवल तक का ही आपको पेपर देखने को मिलेगा, क्योंकि ये तो फर्स्ट टाइम वैकेंसी आई है तो इसका तो पेपर हमें मिलेगा नहीं। तो इसलिए मैंने आपको ये रेफरेंस बता दिया है कि आप किसको फॉलो करेंगे। सर्वाधिक आप कांस्टेबल और इसके साथ में आप फॉरेस्ट गार्ड और फॉरेस्टर, ये जो तीन वैकेंसी है इनके अंदर ज्यादा फोकस करिएगा। इनके जितने भी पेपर आप सॉल्व कर सकें उतना ज्यादा बेनिफिट होगा आप लोगों के लिए, और उसमें जिस लेवल तक का क्वेश्चन आया है उस लेवल तक अपनी तैयारी को बनाए रखें, ठीक है। इसके लिए अलग से कोई बुक खरीदने की आपको जरूरत नहीं है। आपके पास में ऑलरेडी जो मैंने अभी भर्तियां बताई चार पांच, इनसे संबंधित कोई बुक है तो आप उससे संबंधित ही जीके पढ़ लेवे, आपका काम जो है हो जाएगा, आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी। बिल्कुल भी ये नहीं सोचे कि जो है हम तो नई पशु परिचर की एक नई वैकेंसी आई है हम इसके लिए नई तरीके से पढ़ेंगे, तो नए तरीके से कुछ भी नया पढ़ने को नहीं मिलेगा। राजस्थान की राजधानी जयपुर है, वो जयपुर रहेगी। हाँ, राजस्थान में जिलों की संख्या में जो परिवर्तन आया है तो वो राजस्थान भूगोल पर ज्यादा इफेक्ट है, उससे जो है इसकी इकोनॉमी पर, इसके आर्ट एंड कल्चर पर, इसके पॉलिटिकल व्यूज पर कोई ज्यादा इफेक्ट आया है नहीं, तो इसलिए उस पर ज्यादा फोकस नहीं करें। क्या है कि इसमें एक्चुअली टेंथ के बच्चे जो है वो भी होंगे, मतलब जो जस्ट अभी टेंथ पास आउट होते हैं, और लेकिन कुछ विद्यार्थी होते हैं जो अठारह साल के होते हैं या फिर बारहवीं पास होने वाले होंगे और उन्हें पता है कि हम अगले दो महीने में अठारह साल के होने वाले हैं, तो वो फॉर्म फिल करेंगे। तो भाई आप जो है बिल्कुल भी ये नहीं सोचे कि जो है हमें नया कंटेंट पढ़ना है या फेमस टीचरों के पीछे आप भाग जाओ और उससे जो है आपको बर्बादी मिले। सीधी सी बात है कि सटीक तरीके से तैयारी करना, कोई एकदम नया नहीं है इसके अंदर। ये नहीं सोचे कि जिसने कह दिया बस वो बुक लेकर के आ गए, नई नई किताबें पढ़े जा रहे हो, क्योंकि हमें भी पता है जब हमने पास किया था, हमने नए नए आए थे तो हमें साथ भी कुछ गलतियां हो रखी है। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आप धैर्यवान होकर के जो है जो आपके पास में बुक हो या आपके भाई बहन जो पढ़ रहे हो उन्हीं बुक में से आप ये पूरा कंटेंट पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो राजस्थान जीके का आपको बता दिया। अब बात करते हैं, इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है दैनिक विज्ञान और गणित की। तो दैनिक विज्ञान और गणित के लिए हम क्या पढ़ें, है ना। तो मैं कुछ मेजर टॉपिक्स आपको यहाँ पर लिखवा रहा हूं जिनको हमें पढ़ना पड़ेगा ज्यादातर। तो देखिए, पहले बात करते हैं अपन विज्ञान के बारे में। विज्ञान के अंदर आपके तीन पोर्शन होते हैं, आप सभी लोग जानते हैं। पहला पोर्शन आ जाएगा आपके केमिस्ट्री यानी रसायन विज्ञान, क्योंकि सभी को आपको डिटेल में तो पढ़ना ही पड़ेगा। भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान, है ना।
अब इसमें पहले से फिक्स है, जो आपके कांस्टेबल का पेपर उठाकर देख लो, फॉरेस्टर का उठाकर देख लो, उसमें जो पूछा है ना उसी लेवल तक पूछ रहे हैं। तो सामान्य आपके रसायन विज्ञान की अगर मैं बात करूं तो आपको धातु और अधातु और उपधातु और इनके यौगिक, ये वाला थोड़ा सा टॉपिक आपका तैयार होना चाहिए। इसके बाद में अम्ल और क्षार आपका तैयार होना चाहिए टॉपिक, ठीक है। इसके बाद में अम्ल क्षार, अम्ल धातु, आपके धातु, अधातु, यौगिक, उपधातु, मिश्र धातु जो होते हैं वो सब कुछ आप इसके अंदर पढ़ ले हुए। इसके अलावा इसके अंदर जो है आप जो अपने पहला वाला चैप्टर है ना, परमाणु की संरचना, जो बिल्कुल बेसिक है, परमाणु की संरचना, जिसके अंदर आप ये पढ़ते हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या है, प्रोटॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने करी, प्रोटॉन की खोज किसने करी, न्यूट्रॉन की खोज किसने करी है, ये सब चीजें इसके अंदर थोड़ी बहुत आपको पढ़नी पड़ेगी। और इसके साथ साथ आपको जो 118 तत्व ज्ञात हैं, कितने? 118 तत्व, ये अगर कुछ विद्यार्थियों को नहीं पता है कहां से पढ़ना है वो भी बता रहा हूं। इसकी क्लासेस हम भी लेकर आ रहे हैं और साइंस के अंदर आप लोग हमारा कंटेंट देखिएगा, बाकी मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूं, ठीक है। 118 तत्व हैं, इन सभी का जो है आपको पता क्या होना चाहिए, सिंबल, जिन्हें आप चिन्ह कह सकते हैं। जैसे कि मैग्नीशियम कहीं पर लिखा हुआ है तो मैग्नीशियम का Mg होता है, जिंक लिखा हुआ है तो Zn होता है, एल्यूमिनियम लिखा है तो Al होता है। तो इस प्रकार से ये छोटे मोटे आपको जो चिन्ह है वो भी पता होने चाहिए। लगभग 30 से 35 जो इंपॉर्टेंट है एक से लेकर के, उनके तो आपको पता होने ही चाहिए, ठीक है। इसके साथ साथ एक से लेकर 20 तक के जो तत्व है उनके परमाणु क्रमांक आपको याद होंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। बस इसके अराउंड ही आपको केमिस्ट्री के अंदर पढ़ना है। ज्यादा केमिस्ट्री में रिएक्शंस वगैरह आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, कहीं पर भी आपसे रिएक्शन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ठीक। बात करें भौतिक विज्ञान में तो इसमें आपको न्यूटन के गति के नियम पता होने चाहिए, न्यूटन के नियम, ठीक है। इसके साथ साथ आपको प्रकाश जो टॉपिक है, लाइट, जिसके अंदर दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष आपका, ठीक है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। टेलीस्कोप क्या होता है, यानी दूरदर्शी क्या होता है, सूक्ष्मदर्शी क्या होता है, ये पता होना चाहिए। साथ में आपको इसमें जो है विद्युत के बारे में पता होना चाहिए कि धारा क्या होती है, ओम का नियम क्या है, इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। विद्युत के जो इफेक्ट है वो आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक आपका जो है अच्छे से तैयार होना चाहिए। इसके अलावा नॉर्मली जो है इसके अंदर आपसे विद्युत के अंदर प्रतिरोध से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। किससे? प्रतिरोधों से संबंधित, प्रतिरोधों का संयोजन, श्रेणी क्रम है, समांतर क्रम है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे भौतिक विज्ञान में पूछे जाएंगे। ज्यादा इसमें भौतिक विज्ञान में न्यूमेरिकल वगैरह लेवल तक का नहीं पढ़ना है। एलडीसी 2018 का पेपर हालांकि टफ था, उस लेवल तक आपको नहीं पढ़ना, उस लेवल तक आपसे नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ इतना लिखा है दैनिक विज्ञान, ये कहीं भी नहीं लिखा कि ये ये टॉपिक एलडीसी 2018 के सिलेबस में इसलिए टफ क्वेश्चन पूछे गए थे क्योंकि वहां स्पष्ट मेंशन कर दिया गया था कि आपके ये ये टॉपिक्स है, ठीक है, ठीक है। तो इसलिए आपको जो है उसको ज्यादा अच्छे तरीके से मतलब इस लेवल तक का पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वैसे आपको जो पढ़ाया जाएगा वहीं से क्वेश्चन आएंगे। ये जो है आप पिछले हमारे वीडियोस और हमारी सिलेक्शन होने वाले विद्यार्थियों के वीडियोस देख करके पता कर सकते हो, ठीक। इसके बाद बात करें जीव विज्ञान की, तो इसमें आपको कोशिका यानी सेल के बारे में पढ़ना है। आपको इसमें रक्ताधान के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ए वाला जो है किस किस को दे सकता है, बी वाला किस किस का ले सकता है, सर्वदाता ग्रुप कौन सा होता है, सर्वग्राही ग्रुप कौन सा होता है, आरएच फैक्टर क्या होता है, इसकी खोज कब हुई, इस प्रकार का क्वेश्चन पता होना चाहिए। एक केमिस्ट्री में जो है या फिर बायो में भी आप ऐड कर सकते हो, पीएच कुछ विशेष यौगिकों के आपको पता होने चाहिए। पीएच जिससे हमें ये पता चलता है कि अम्ल और क्षार है ना, तो उसमें पीएच इसके लिए एक विशेष महत्व वाला रहता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आपको इसके अंदर आपका उत्सर्जन तंत्र से पता होना चाहिए, पाचन तंत्र पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा रक्त परिसंचरण तंत्र पूरा जो है वो थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। इसके अलावा कंकाल के बारे में आपको पता होना चाहिए, यानी मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती है, बचपन के समय कितनी होती है, दांत कितने प्रकार के होते हैं, ये सब कंकाल में आ गया, ठीक है ना। तो ये मेजर पोर्शंस आपको पढ़ने हैं इसके अंदर। ज्यादा एकदम पूरा का पूरा जो है मतलब विज्ञान के अंदर पीएचडी करने मत चले जाना, वरना आप पीछे रह जाओगे। इसके लिए कोई बुक खरीदने की जरूरत नहीं है, आपको संपूर्ण कंटेंट मेरे द्वारा प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। अभी उसके ऊपर भी मैं आ रहा हूं, शांति बनाए रखें, केवल देख ले हुए आज की हमें पढ़ना क्या है। तो ये सब चीजें हमें विज्ञान के अंदर पढ़नी है, तीन भागों में बांट करके बढ़िया तरीके से नोट्स बना करके पढ़नी है, ठीक। चलो ये विज्ञान का पोर्शन हो गया, मेजर चीजें इसी के अराउंड आपके घूमेगी और इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अभी तक का मेरा यही एक्सपीरियंस है, क्योंकि अभी तक आपका ये भी दसवीं पास है। अब दसवीं पास में जहां जहां दैनिक विज्ञान लिखा हुआ था वहां जैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं उसी लेवल का तो आपसे पूछेंगे। भाई फॉरेस्ट गार्ड में जो क्वेश्चन आया, फॉरेस्टर में जो आया, आपके कांस्टेबल में जो आया है, उसी लेवल तक जाएंगे तो उसमें इन्हीं से क्वेश्चन पूछा गया आज तक, है ना। आज तक का कोई भी पेपर उठा के देख लेना, इन्हीं टॉपिकों से लिंक है उसका। बात करता हूं मैं आगे आपके गणित की। किसकी बात करता हूं? गणित विषय की, ठीक है। ये आप अपनी कॉपी के अंदर एक सिलेबस के रूप में लिख सकते हैं। रूपरेखा तैयार हो रही है आपके क्लासेस को शुरू करने के लिए और आपके जो है क्या-क्या चीजें पढ़नी है उसके बारे में। गणित के अंदर देखो, सबसे पहले जो क्वेश्चन बनता है वो भिन्नों से बनता है।
भिन्नों से रिलेटेड यानी फ्रैक्शन से रिलेटेड, जिसमें आपको जो है दो बटे पांच इसमें जोड़ा जाए, इसमें से बड़ा कौन सा है, छोटा कौन सा है, आरोही क्रम अवरोही क्रम, नंबर सिस्टम जिसे कहते हैं ना, वो पूरा इसी में आपको पढ़ना है, संख्या पद्धति। फिर आपको पढ़ना है लाभ हानि, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा ही। तीसरा आपको पढ़ना है फिर ब्याज के बारे में, है ना। चक्रवृद्धि ब्याज से वैसे क्वेश्चन कम आता है, साधारण ब्याज ही आपके तो आ जाएगा, पर फिर भी ब्याज से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। प्रतिशत, आपका प्रतिशत टॉपिक तो वैसे भी पढ़ लेना चाहिए, गणित अगर है सिलेबस में नहीं है, क्योंकि ये तो जो है आपके देखो सभी में यूज हो सकता है, भिन्नों में, लाभ हानि में, ब्याज में, सभी जगह। फिर आपको जो है एक समय, कार्य और दूरी, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है, ये पांच। फिर आपका एक सिक्स्थ टॉपिक आता है औसत, जिसे अपन कहते हैं एवरेज, ठीक है। एवरेज के बाद में आजकल जो है स्टैटिक्स यानी कि माध्य, बहुलक, मीन, इनके बारे में जो है क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो थोड़ी बहुत आपको सांख्यिकी भी पढ़ लेनी चाहिए, क्योंकि जब क्वेश्चन आ जाता है फिर बाद में कुछ नहीं होता है ना, तो सांख्यिकी के बारे में भी आपको नॉलेज में होना चाहिए, ज्यादा डीप में नहीं पढ़ना है, लेवल लेवल से केवल। इसके बाद में बात करें अगर तो देखो आपको जो है लाभ हानि हो गया, आपका ब्याज हो गया, प्रतिशत हो गया, समय कार्य दूरी हो गया, भिन्न हो गई, औसत हो गया, सांख्यिकी हो गया। इसके अलावा जो है आप अगर अपनी इच्छा से और भी कुछ पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, जैसे कि थोड़ा बहुत जो है आपको ग्राफ का अगर नॉलेज रहे तो बढ़िया है मैथ के अंदर, है ना, क्योंकि देखो यहाँ सिर्फ इतना लिखा है गणित, अब दसवीं लेवल तक की गणित के अंदर यही सब टॉपिक आएंगे, लेकिन ग्राफ भी तो दसवीं के टॉपिक में है, तो मेंशन नहीं करा, लेकिन पूछ लिया जाता है कई बार, छोटा सा क्वेश्चन पूछ लिया है ना, तो ऐसी चीजें आपसे जो है पूछी जाएगी। मेजर जो आपके क्वेश्चन रहते हैं वो इन्हीं से संबंधित रहते हैं, वो जो पाइप वाले हो गए, कार्य करने वाले हो गए, वो सब इसी के अंदर आ गए, ठीक है। इसके अलावा मैथ और रीजनिंग का मिक्स पोर्शन भी एग्जाम में कभी-कभी देखने को मिलता है। मैथ्स और रीजनिंग का मिक्स पोर्शन कैसे सर? मैथ्स और रीजनिंग का मिक्स पोर्शन जो होता है वो आपका क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं कैसे पूछेगा। मैथ्स प्लस रीजनिंग मतलब मिक्स होगी, जिसमें रीजनिंग भी होगी और मैथ्स भी इंक्लूड रहेगी। क्वेश्चन पूछ लिया कि दस कुत्ते हैं आपके पास, बताइए कितने पैर हैं, है ना, इस प्रकार के पूछे जाते हैं। कितने कान है, कितने सिर है, अगर आपके पास में दस सिर है तो बताइए कितने पैर हो सकते हैं। इस प्रकार के पशुओं से संबंधित जो है क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं। वो बेसिकली रीजनिंग और मैथ्स के मिक्स होते हैं, क्योंकि उसके अंदर रीजनिंग का थोड़ा बहुत दिमाग लगाना है और फिर उसके अंदर जो है आपको गणित भी लगानी है, क्योंकि उसको जोड़ना घटाना ये भी तो करना पड़ेगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं वो आपके काम के हैं। साथ ही साथ इस एग्जाम में जब पशुपरिचर की बात हो रही है तो पशुओं से संबंधित जो क्वेश्चन है वो मैथ रीजनिंग मिक्स करके बन सकता है। अगर ऐसा तो वो पूछेंगे कि इतने, अगर आपके पास इतनी भैंसें हैं तो बताइए इस भैंसों के अंदर इतने मुर्गे मुर्गियां ऐड कर दी गई तो बताइए अब टोटल पेयर कितने हो गए, इतने इंसान ऐड कर दिए टोटल पेयर कितने हो गए, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं या नहीं? तो वो मैथ रीजनिंग के मिक्स क्वेश्चन है, वो यहाँ पर पूछे जरूर जा सकते हैं, ठीक है। तो गणित का जो मेजर टॉपिक रहेगा, मेजर पोर्शन रहेगा, वो इन्हीं के अराउंड रहेगा, इन्हीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। अब जो सरलीकरण वगैरह जो अलग अलग टॉपिक है ना, वो सब मैंने भिन्नों के अंदर डाल दिया, आरोही अवरोही क्रम वगैरह सब इसके अंदर डाल दिया है, ठीक। और मेजर यही पोर्शन रहेगा, इसी से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको ज्यादा डरना नहीं है, ठीक है। हाँ, आपको एक अनुपात समानुपात, सॉरी है ना, हाँ मैं वही सोचूं दस टॉपिक में मेजर पढ़ाता हूं गणित के अंदर, सभी कोई भी एग्जाम की तैयारी हो, अनुपात समानुपात, ये दस टॉपिक तो मैं हर विद्यार्थी को कहता हूं कि पढ़ ही लेना चाहिए। वो जैसे ही दसवीं या बारहवीं पास करता है उसके बाद गणित के अंदर ये दस टॉपिक और विज्ञान में जो बताया वो पढ़ लिया तो गणित और विज्ञान तो उसकी पहले से तैयार है, चाहे फिर कोई भी एग्जाम हो, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आजकल देखने को मिलता ही मिलता है। पशुपरिचर में भी देख लिया आपने, गणित और दैनिक विज्ञान ऐड की गई है, तो आप इसे जो है जरूर पढ़ लेवें। अब मैं आता हूं अपने, ये मैंने बता दिया इसके अंदर, बाकी करंट अफेयर वगैरह न्यूज़पेपर से आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब पर बाकी बहुत से जो है अलग अलग विद्वान साथी और कई अलग शिक्षक जो है आप लोगों के लिए क्लासेस लेकर आएंगे, तो आप वहां से वो भी पोर्शन तैयार कर सकते हैं। हमारे यहाँ से गणित और विज्ञान ही हम तो दे सकते हैं अभी तो, और वही हमारा बेस्ट है, तो हम वही देने का प्रयास भी कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जीके वगैरह के नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे ऐप पर अवेलेबल है, तो आप RAJASTHAN ACADEMY SIROHI ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। अब बात करते हैं अगर अपने यहाँ पर तो भाग ब की। भाग ब के मैंने पहले ही बता दिया, 45 क्वेश्चन 45 नंबर। इसके अंदर आपको बेसिकली पशुओं से संबंधित यानी वेटरनरी जो होते हैं, जो वेटरनरी डॉक्टर होते हैं, वेटरनरी से संबंधित नॉलेज आपको होना चाहिए। तो वो क्या रहता है, तो वो आपका जैसे देखो इसमें क्या पढ़ना है, तो आपको पढ़ना है पशुओं की प्रमुख देसी नस्ल कौन सी है, कृत्रिम गर्भाधान कैसे किया जाता है आपका, फिर बधियाकरण क्या होता है, संकर प्रजनन कैसे होता है, दुग्ध दोहन दुग्ध स्त्रवण काल क्या है, स्वच्छ दूध उत्पादन वगैरह, ये सब जो है आपको कहाँ से पढ़ने को मिलेगा। तो इसके लिए आप जो है बायोलॉजी की क्लासों में से ये थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं। इसके अलावा भूगोल के अंदर जो पशु संपदा आप टॉपिक पढ़ते हैं, कौन सा टॉपिक भूगोल में, पशु संपदा, उस पशु संपदा टॉपिक को भी आप इसमें इंक्लूड करके पढ़ें। इसके अलावा जो है, जैसे देखो अब ये पूछा गया है कि प्रति व्यक्ति दूध, मांस और अंडों की उपलब्धता, प्रति व्यक्ति दूध की उत्पादकता, तो ये जो है प्रति पशु वगैरह, ये आंकड़े तो आपको करंट के अंदर ही देखने को मिलेंगे। और मैं आपको यहाँ एक सजेशन दूंगा यूट्यूब के ऊपर, मैं नहीं कह रहा हूं कि सभी बेकार है, लेकिन कुछ जो है इस पोर्शन को इसलिए भी कवर करवाएंगे क्योंकि उन्हें पता है कि इस पोर्शन में ज्यादा बच्चे जुड़ेंगे, है ना। तो वो लोग क्या करेंगे, ज्यादा से ज्यादा इस पोर्शन को इधर उधर से कुछ भी बढ़ाने का प्रयास करेंगे, कहीं से भी बना के लेकर आएंगे कंटेंट। अभी तक जब इसकी वैकेंसी जारी हो गई थी ना, उसी दिन से लोगों ने क्लास लगा दी है। भाई थोड़ा सा है ना, अपने विद्यार्थी पक्ष को ये ध्यान रखना है कि इसमें जो सिलेबस में मेंशन है उसी के इर्द गिर्द पढ़े। जैसे कि देखो अब पशुओं की उम्र ज्ञात करना, पॉलीथीन से संबंधित पशुओं पर्यावरणों को हानि क्या है, पशु बीमा क्या होता है, तो पशु बीमा क्या होता है ये कौन बता सकता है। तो पशु बीमा जो है आपको पढ़ना है तो आप सीधा ऑनलाइन पे लिखें और पशु बीमा के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर ले। समझ में आ गई बात? तो मेरा एक सजेशन रहेगा। ऐसे ही जैसे देखो ये पशुधन उत्पादों का विपणन कैसे होता है, यानी कि दूध है, मक्खन है, पनीर है, इनका जो है मार्केटिंग कैसे करना चाहिए, और दूध के क्षेत्र में जो अलग अलग बड़ी बड़ी कंपनियां काम कर रही है उनका थोड़ा बहुत आपको नॉलेज होना चाहिए, कब इनकी स्थापना हुई, किसने करी। इसके अलावा सफेद क्रांति किससे संबंधित थी, है ना, वो चीजें भी आपको यहाँ पता होनी चाहिए। लाल नीली क्रांति, हरी क्रांति, ये सब जो अलग अलग क्रांतियां हुई है वो भी पता होना चाहिए। और गौशाला प्रबंधन, एक पशु गणना और पशु मेले, राजस्थान के जितने भी पशु मेले हैं आपको पता होने चाहिए। यहाँ पर एक आधा क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। पशु गणना हर बार होती है, आपको पता ही है, तो वो आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा भेड़ बकरियों के स्वास्थ्य का जो कैलेंडर होता है, यानी भाई जैसे देखो आ, महिलाओं में होता है ना कि भाई जैसे अपने मनुष्य के अंदर अगर प्रेगनेंसी की बात करें तो नौ महीने लगते हैं समय, है ना। अब ऐसे ही आपको इनका सबका पता होना चाहिए कि भेड़ का कितना लगता है, बकरी का कितना लगता है, भैंस का कितना लगता है, गाय का कितना समय होता है, ऊंट का कितना होता है, हाथी का कितना होता है। वैसे राजस्थान में जो विशेष है जैसे ऊंट है, भेड़ है, बकरी है, भैंस है, गाय है, इनका ज्यादा पता होना चाहिए। घोड़े का पता होना चाहिए, गधे का पता होना चाहिए। एक अपने जो है आपको पता होगा सिरोही जिले में सर्वाधिक मुर्गे पाए जाते हैं, तो मुर्गियों का पता होना चाहिए। मतलब जो जो राजस्थान में पाए जाते हैं ना, उन पशुओं के बारे में आपको विशेष जानकारी रखनी है, उन्हीं का ज्यादातर आपको स्टडी करके जाना है। इसके अलावा पशुओं में जो अलग अलग प्रकार के टीकाकरण है, जैसे कि राजस्थान में अपने भाई इंसानों के लिए क्या है, पोलियो की दवा होती है, वैसे इनके लिए भी कुछ होगा, है ना। इनके बीमार या पशुओं की जो पहचान है वो कैसे हो सकती है, स्वास्थ्य से संबंधित इनके अलग अलग जो होते हैं उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। और इसके लिए मेरी तरफ से एक बहुत शानदार बुक है, मैं आपको बता दूं, जो आपके ये आ, क्या बोलते हैं इनको, जो सोसाइटीज वगैरह होती है ना, वहां अगर आप जो है कृषि से संबंधित वहां बहुत सारी किताबें आती है। मेरे ध्यान में एक किताब आ रही है, अगर मेरे पास हुई तो वो मैं किताब की पीडीएफ आपको फ्री में अवेलेबल करवा दूंगा। वो किताब के अंदर आपको ये पूरा का पूरा पोर्शन बहुत शानदार तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट दे रखा है सरकार के द्वारा। वो सोसाइटीज जो है वहां आपको ये बुक अवेलेबल होगी। तो आप अगर आसपास में कोई रहता है तो वहां जाकर के सोसाइटी के किसी जो सोसाइटी चलती है ना, सरकारी सहकारी क्रेडिट जो होते हैं, सहकारी सोसाइटी चलती है, वहां जाकर के आप जो है उनसे फ्री ऑफ कॉस्ट वो लेकर के पढ़ सकते हैं। उसमें ये सब कंटेंट लगभग दिया हुआ होगा। और पशुओं में अंततः जो है बाह्य परिजीवी जो रोग होते हैं वगैरह वो कैसे होते हैं, इन सभी के बारे में आप इसमें से पढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। मैं आप लोगों के लिए गणित और विज्ञान की क्लासें जो हैं वो इसी सप्ताह से शुरू करने वाला हूं। इसी सप्ताह से आप लोगों के लिए गणित और विज्ञान की क्लासें जो है वो शुरू कर दी जाएगी। अब कब शुरू की जाएगी वो आपके लिए सस्पेंस रहेगा। तो आप अपनी क्लास की स्टार्टिंग डेट बता देवें, है ना, कब से स्टार्ट करें आप खुद कमेंट करके बताइएगा। और आप लोगों को ये कंटेंट बढ़िया तरीके से एकदम अवेलेबल करवाया जाएगा और इसके साथ में आप लोगों को प्रैक्टिस वगैरह के लिए भी क्वेश्चन करवाए जाएंगे। और जो वैकेंसीज मैंने बोली है उन वैकेंसीज के प्रीवियस ईयर के पेपर भी मैं आपको सॉल्व करवाने वाला हूं, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा गणित विज्ञान में क्या पढ़ना है और इन पोर्शन में कहां से क्या पढ़ना है, ठीक है। चलिए तो अब मिलेंगे अपन सीधा क्लासेस के अंदर। और भी किसी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो फिर मैं आपके लिए क्लासेस भी शुरू कर दूंगा, ठीक है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।